असलाम आलेकुम, माइन आम इस सना अर्शद, होप यू आर डूइंग वेल, वेलकम डू माइ यूट्यूब चैनल, मैट प्लस टैट्स, जैसा कि आप जानते होंगे कि विचुल इन्वेस्ट्री के स्टुडेंट्स के, मिटरम की जगा इस बार भी ग्रेंट कुज हो रहे हैं कि अगर इस फाइल को एप्रेपर्शन कर सकते हैं अगर इस फाइल को आप ट्रेडी करे ले तो आप लोग इन्शाला फुर मार्क्स ले सकते हैं एक ग्रेंट फुज में तो उनमें आप लोगों को पता होना चाहिए कि हर लेक्चर में क्या डिसकस किया जा रहा है क्या बताया जा रहा है और एक और ट्रिक ये भी आप कर सकते हैं कि जिस नहीं से लेक्चर है आपका जैसे आपका फर्स्ट लेक्चर है सेट से तो आप लोगों को sets के बारे में पता होना चाहिए जैसे second chapter है numbering system तो आप लोगों को numbering system के मतलिक information होनी चाहिए इस तरह के आप लोगों के grand quiz में ये objectives बनके आ सकते हैं आपके quizzes ये आ सकते हैं तो first, second, third जो lecture है इड में जो मुझे important लगा वो definitions है सेट की, सबसेट की, proper सबसेट की union and intersection ये definitions है, as it is आ सकती है आप लोगों के quiz में तो सबसे पहले सेट की है definition ये आ सकती है set is an unordered collection of distinct object एक set वो होता है जो distinct object हो और well defined हो वो एक set के लाता है उसके बाद element है दरसल अब मैंने आप लोगों को बहुत से details से नहीं समझाओंगी क्यूंके मैंने इनके lectures बनाए हुए है एक बार मैंने समझाया हुआ है, आप मेरे lectures जाके देख सकते हैं मेरे channel से तो अब मैं सिर्फ यहां पर आप लोगों को important reporter बता रही हूँ जो कि आपकी grant quiz में बहुत ही important होगा तो अब मैं यहां पर बहुत details से नहीं समझा रही है बस जल्दी जल्दी से बता रही हूँ elements होते है, elements क्या होते है, objects in the collections are called elements of the set जो object होते हैं एक set में वो तमाम elements of the set के लाते हैं अब subset है आगे सा, subset is a set whose every element of A is an element of B तमाम elements A के element B में हों तो वो subset के लाते हैं और यह denote किया जाता है इस sign से, उसके बाद है proper subset if A is a subset of B and B contains elements which are not in A then A is a proper subset of B, it is denoted by A proper subset B तो proper subset वो होते हैं जो A subset होना चाहिए B का यानि A के तमाम elements B में होने चाहिए और A not equal होना चाहिए B के तो यह एक proper subset के लाता है उसके बाद है union, तो union इसके आगे मैंने most important लिखा है क्योंकि यह seriously बहुत important है इस तरह के question आप लोगे के आजाएंगे, the set containing those elements which are elements A and elements of B तो यह elements union के लाते हैं, union में यह होता है कि आप लोगों को set के जितने भी elements होते हैं, उनको arrange करके लिखना होता है set A मेंसे और set B मेंसे जितने भी elements जो आप लोगोंने arrange करके लिखना होता है, वो union कहलते हैं इसको यह sign से denote किया जाता है यू sign होता है इसका इसके बाद intersection है The set which contains all the elements that are common to both the sets A and B set है उसमें जितने भी common elements होते हैं वो intersection कहलता है Next है cardinality, the cardinality of a set is a measure of a set's size meaning the number of elements in the set तो cardinality वो होती है जिसमें हम अपने set के तमाम elements को count करते हैं और उनको लिख लेते हैं यह जैसे कि हमने count किया number कितने हैं इस set में 2 है, 4, 6, 8, 10 यह total हैं, कितने हैं, 5 हैं तो हमने cardinality इसकी बता दी, यह 5 है और इसको हमने mode में define कर दिया इसका जो set है उसके गिर हमने mode का निशान लगा लिया और हमने बताया कि यह cardinality 5 elements पे मुझतमिल है और इसकी notation यह होती है, यह cardinality की notation होती है mode के अंदर होता है और उसके बाद है complex numbers, complex numbers कौन से होते हैं complex numbers वो होते हैं जो real parts और imaginary parts को include करके complex number त्यार होता है, यह देखे, यह real part है और imaginary part है इसको मिलाकर complex number त्यार होता है lecture 4, lecture 5, lecture 6, 7 में जो मुझे important लगा मैं बताती हूं आप लोगों को mapping सबसे पहले है mapping यह आप लोगों की definition as it is आ सकती है quiz में mapping between two sets A and B is simply our rule for relating elements of one set to the other mapping को होती है, mapping के जरीए यह नक्षचा साजी कहते हैं इसको नक्षचा साजी के थू हम function को define कर सकते हैं mapping के जरीए हम function को define कर सकते हैं उसके बाद relation है, relation क्या किलाता है mapping is also called a relation mapping को हम relation भी कहते हैं, mapping relation भी किलाता है तो आपके quiz में जो one to one relation, many to many, many to one और one to many relation है ये आ सकता है sorry मैं एक जीज बूलगी domain और range domain और range का topic जो है ये आप लोगोंने ना बहुत इच्छे तरीके से कर लेना है domain और range मैंने यहां पर show नहीं किया लेकिन लिखना भूलगी आप लोगोंने domain और range को भी बहुत अच्छे तरीके से prepare कर देना है ये grant quiz के लिए बहुत important है मैं आप लोगों को इस file में जो भी कुछ में provide कर रही हूं ये बहुत important है आप लोगोंने अगर ये ready कर दिया ना तो आप लोगों के full marks आ जाएंगे अब next है function तो function भी important है many to one and one to one relationships are called function function वो होता है जो set A और set B में connection बैदा करता है function is a connection relation between two sets A and B तो ये एक function कहलाता है जो set A और set B में connection के तोर पे use होता है connection करवाता है set A और set B में वो function कहलाता है अगे है the sum difference products and quotient of the functions F and G are the functions defined by अब ये जो है ये भी बहुत important है तो आप लोगोंने इनको भी सही से कर लेना है prepare ये जो है sum के difference के product के और quotient के functions ने इनको आपने prepare करना है ये आएगा ये F plus G इसको जब हम function इसका बनाएंगे तो इस तरह से बनता है ये minus जब subtract करेंगे तो इस तरह बनेगा multiply में इस तरह बनेगा और divide करके ये इस तरह बनेगा ये function आपको ने ready कर लेने हैं अब है आगे one equation solve three method ये के एक equation तीन method से solve हो सकती है एक factorization method है एक completing the square method है और एक quadratic method है quadratic formula से जो हल होती है एक equation तो एक factorization method एक completing square method quadratic formula जो ये है ये वाला formula quadratic है x is equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac over 2a तो ये एक quadratic formula है ये formula के तोर पर भी आप सकता है तो मैट्रिक्स जो है वो एक टेक्टेंगलर अर्रेंजमेंट अफ नंबर्स और रोस और कॉलम्स तो मैट्रिक्स जो है वो एक टेक्टेंगलर अर्रेंजमेंट में होता है जो रोस और कॉलम्स में बताया गए होते हैं notation इसकी ये नीचे है ये notation होती है ये रोस और कॉलम्स में होते हैं कि एक मैट्रिक्स कहला रहा है ये मैट्रिक है अब उसके बाद है operations ओन मैट्रिक्स में आप लोगों को बता रही हूँ कि क्या important है आपने बस ये prepare करना है तो आप लोगों को थमज़ आ जाएगी मैं रेल से नहीं बता रही आप लोगों को जल्दी में बता रही हुं यह को से होते हैं सब्ट्रेक्शन मैट्रिक्स को से होते हैं और वल्डिप्लिकेशन मैट्रिक होते हैं ग्रैंड क्विज के लिए यह भी बहुत इंपोर्टन है operations on matrix ठीक है उसके बाद square metric identity matrix a square matrix with ones on the diagonals and zeros elsewhere is called an identity matrix identity matrix वो होते हैं जिसके diagonals जो होते हैं वो one हो और बाकी otherwise वो सारे जो zero हो जैसे यहां पर बताया गया है कि इसके जो diagonals है वो one है ठीक है? diagonals one है और बकाया यह बताया है कि यह बकाया zero है तो यह एक identity metric होता है next row important है वो है determinant determinant क्या होता है then the determinant is a function from M to the set of real numbers the determinant is a process of attaching a real number to every square matrix तो यह determinant होता है इसकी notation होती है यह इसकी notation होती है determinant की तो यह है determinant उसके बाद है transpose the transpose of a denoted a transpose is the matrix obtained by interchanging of rows of a with its column तो transpose यह होता है कि आप लोगों के जो matrix है उसकी rows और column को interchange कर लेते हैं interchange करते हैं इनकी तो यह transpose होता है जैसे कि यह एक example दी है यह यहाँ पर one three minus four है two one five minus eight one archery है तो इसको यहाँ पर जाके change कर दिया है इसकी जो row थी को column से change कर दिया यह फर्स्ट जो रो थी इसको यहां पर कॉलम हो गया यह सेकंड थी यहां पर कॉलम हो गया और यह जो थर्ड थी इसको यहां पर थर्ड में इसकी रो को कॉलम में चेंज कर दिया यह होता है ट्रांस अब है हमारा लेक्चर नंबर 13, 14 और 15 इसमें जो important है वो arithmetic sequence है यह जो है यह arithmetic sequence, arithmetic series, geometric sequence यह सब बहुत important हैं आप लोगों के मैं कह रही हूँ, यह ready कर लें lecture no.13, 14, 15 में जो first है वो arithmetic sequence मुझे important लगा और मैंने इसमें add किया arithmetic sequence, an arithmetic sequence is a list of numbers with a definite pattern लिस्ट होती है numbers की जो definite pattern में होती है इनका formula है यह formula जो है यह आप लोगोंने ready करना है इस यह formula बार बार आता है यह grand quiz में बहुत आता है an is equal to a plus into n minus 1 और d यह जो formula है यह important है इसको आप लोगोंने कर लेना इसके बाद arithmetic series and arithmetic series is the sum of the terms in an arithmetic sequence जिसमें यह होता है कि जितने भी numbers होते हैं उन सब को sum कर लेते हैं आपस में जैसे कि अब यह नीचे example दी हुई है corresponding arithmetic series यहाँ पर जो 30 numbers थे उनको हमने जब add कर दिया तो यह arithmetic sequence में हो गया ठीक है and the intermediates is found by multiplying the previous term by a constant value called the common ratio. call the iay Yeti It is called a geometric sequence or geometric progression here. This is geometric sequence, YOUR definition is important, 365 इसको आप लोगोों कर लेन इसका formula, An is equal to Ar меньше N-1 यह formula which is make formula you can do this formula and this formula is लोगों and this formula you can do in the below Saat यहा पर यह beaucoup formula je formula right in the below for pen sequence for even of the geometric series इसका है SNA into 1 minus R N whole N over 1 minus R तो यह आप लोगों का फॉर्मूला है यह sequence of the dramatic series 14, 21, 22 में से मुझे important लगा permutations and combination में आप लोगों को वो चीज़े बता रही हूं जो के grant quiz के लिए बहुत ज्यादा important है बहुत ज्यादा important है वो बता रही हूं ठीक है तो इसमें permutation और combination के questions तो बहुत ही ज्यादा आते हैं grant quiz में तो आप लोगों ने इनको पानी की तरह ready कर लेना है यानि कि आप लोगों इस सही तरीके से इसको ready करना है आपका बहुत अच्छे तरीके से grant quiz होगा इन्शाला permutations का formula है यह वहला formula permutation का है और यह combination का formula है यह दो formula आप लोगों ने कर लेने हैं और यह आएगा आप लोगों का बहुत important है उसके बाद permutation के rule क्या होते हैं यह जो होता है first rule यह कि n combination r is equal to number of combination इसके बाद n is equal to n क्या होता है total number of objects in the set set के अदर जो objects होते है numbers of objects उनको counter के बताना होता है उसके बाद r है r किसलिए होता है r number of choosing objects from the set ठीक है तो यह permutation और combination को आप लोगों ने ready कर लेना है उसके बाद यह जो end में है pascal triangle यह जो है बहुत important है इनको आप लोगों ने ready कर लेना expressions और coefficients में है x plus one y का one अगर लें whole का तो is equal to x plus y होता है इसके में one one आजाता है इसका coefficient second में यह हुआ के x plus y का whole square is equal to x square plus two x y plus y square में यह हमने उपर वहला जो one है इनको हमने उसे तरह रहने दिया निचे और बीच में यह इन दोनों one को add करके हमने यहां पर two लिख लिए ठीक है तो यह थे आज के topics important अगर इनको आप लोग ready कर लेंगे तो इंशाल्ला अच्छे marks आजेंगे इनको अच्छे से prepare कीजेगा और अच्छे से marks लिजेगा और यह ही आएंगे इन्शाल्ला अगर मेरी वीडियो से आपकी help हुई है तो मेरे चैनल को subscribe कर लिजेगा बेल आइकन को press कर लिजेगा like कर लिजेगा और comment कर लिजेगा ओके अल्ला हाफिज कर लिजेगा